हेलो दोस्तों, आज मैं design wali आस्तीन बनाने के लिए बताऊंगी, जो बीच से कट है और उसमें हमें पाइपिंग लगानी है। सबसे पहले हम इस तरह से कपड़े में डोरी को डाल के पाइपिंग बना लेते हैं। इसके लिए हमने सिंगल चाप का यूज़ किया है, डबल चाप हट निकाल दिया है और ये सिंगल चाप से मैंने पाइपिंग बना लिया। ये पाइपिंग वाली पट्टी की चौड़ाई हमने सवा इंच लिया है। अब इसे इस तरह से सेट कर लेंगे। ये दोनों पार्ट को उल्टे तरफ से रखी और ये इस तरह से जिस जिस तरफ हमने डोरी डाला है उसे अंदर रखेंगे और ये ऊपर से कपड़े को रख के और इसकी सिलाई कर लेते हैं। सिंगल चाप से डोरी पाइपिंग अच्छी बनती है। ये इस तरह से सिलाई लगा ली। अब ये हमारे बीच में पाइपिंग लग गए हैं। ये दोनों पार्ट में हमने पाइपिंग लगा लिया। पाइपिंग लगाने के बाद जो ये हमारा कपड़ा छोटा बड़ा हो गया है उसको कटिंग करके बराबर कर लूँगी। अब इसमें हमने ये चार इंच की पट्टी लगानी है नीचे के साइड में। ये तीन इंच चौड़ी और पाँच इंच लंबी ये मैंने एक पट्टी लिया, पौने इंच पे निशान लगाई, यहाँ सवा इंच पे निशान लगाई और ये निशान को मिला लेती हूँ। यहाँ से सिलाई लगा लेती हूँ। अब इसे पलट लेती हूँ। इसके सिलाई को बीच में रखना है और इसे इस तरह से मोड़ के पॉइंट बना लेना है और इस पर सिलाई चला लेते हैं। ये पट्टी बन गई है। अब यहाँ पर इस तरह से पट्टी को नीचे रखेंगे और कपड़े को सीधा तरफ से रख लेते हैं और ये पट्टी को इस तरह से सीधा तरफ से रखेंगे, बीच में रखेंगे हम, जहाँ पर से हमने पाइपिंग लगाया है वहाँ रख के और इस पर सिलाई लगा लेंगे।
अब इस तरह से ये पट्टी को पलट लेते हैं। पहले दाब सिलाई लगा लेते हैं और अब इसे इस तरह से पलट लेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस तरह से हमने ये दोनों बाँह को तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर में एक सौ बटन डाल देंगे।